Eighth August 2024, eight eight portal. दोस्तों आज का जो ये वीडियो है ये एट एट पोर्टल को लेके है, Lion gate portal को लेके है। I know आप में से कई सारे लोग आज बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे इस पोर्टल गेट को लेके और काफ़ी सारे वीडियोस आपने ऑलरेडी सुने होंगे। हर साल एट एट पोर्टल को लेके जो है मैं कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है शेयर करती हूँ जो मैंने ऑब्जर्व करी है पिछले पाँच सालों में। इस बार का ये जो Lion gate portal है ये थोड़ा और ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि ये साल भी एट नंबर का है, 2024 ये साल भी एट नंबर का है। तो इस बार का पोर्टल डेट जो है वो सिर्फ एट एट का नहीं है बल्कि ट्रिपल एट का है, एट एट एट। बहुत स्पेशल है इस बार का ये पोर्टल डेट। इसके बाद ये जो कॉस्मिक इवेंट है ये होगा 2033 में, अगले साल नहीं होगा, उसके अगले साल नहीं होगा। सीधा इसके बाद जो इस तरीके का स्पेशल दिन है वो आएगा 2033 में, 2033 में, जहाँ पर फिर से ये eight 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 triple eight का कॉम्बिनेशन मास्टर नंबर बन के जो है फिर से जो है आएगा। लेकिन ये काफ़ी सालों के बाद आएगा, लेकिन आज भी ये स्पेशल दिन है और माना जाता है कि इस दिन पे जो है आप कुछ मैनिफेस्ट करें। बहुत स्पेशल दिन है, आप कुछ मैनिफेस्ट करें और क्या मैनिफेस्ट करें वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वीडियो में। बट उससे पहले जो है थोड़ा सा बात करती हूँ Lion gate portal के बारे में कि ये होता क्या है। दोस्तों यहाँ पे sun, star series, Orion belt और अर्थ सब एक अलाइनमेंट में आ जाते हैं और उसी की वजह से जो है Lion gate portal बनता है। सन इतना पावरफुल प्लैनेट है और ये जो बाकी स्टार अलाइनमेंट में आते हैं ये सन से भी ज़्यादा पावरफुल है। तो आप देख लेंगे ये दिन बहुत बहुत स्पेशल माना जाता है इसी वजह से, इस अलाइनमेंट की वजह से, और इसीलिए कहा जाता है कि आज के दिन आप जो है मैनिफेस्ट करें। आज का दिन बहुत ही अच्छा है मैनिफेस्टेशन के लिए। दोस्तों एट नंबर जो है वो सैटर्न का नंबर है, शनि का नंबर है। शनि जो है वो कर्म के, करियर के, प्रोफेशन के कारक प्लैनेट है। आज उन्हीं का दिन है। आज आप मैनिफेस्ट करें अच्छी जॉब के लिए, अपने करियर के लिए, प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए आप कुछ मैनिफेस्ट करें। बहुत अच्छा दिन है। शनि करियर प्रोफेशन के कारक ग्रह हैं, ठीक है। आज आप कोई भी टेक्निक इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना, मैनिफेस्टेशन के लिए, या एक विजन बोर्ड बना सकते हैं जो भी आप चाहते हैं। अगर आप किसी कार्मिक चीज़ों में फंसे हुए हैं, किसी नेगेटिव सिचुएशंस में फंसे हुए हैं, ठीक है, किसी तरीके की हेल्थ इश्यूज आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं, या कुछ ऐसा चल रहा है ज़िंदगी में जो कि आपको समझ आ रहा है कि किसी ना किसी तरीके का कर्म जो है वो हावी हो रहा है ज़िंदगी के ऊपर, तो आज आप जो है ना मैनिफेस्ट करें एक हेल्दी, हैप्पी, पीसफुल लाइफ के लिए, जहाँ पे कोई स्ट्रेस, दुख, परेशानी ना हो। इन बुरे कर्मों से मुक्ति और एक बैलेंस लाइफ के लिए जो है आप मैनिफेस्टेशन टेक्निक का इस्तेमाल करें। डेफिनेटली जो आप लिख रहे हैं या जो आप चाह रहे हैं, डेफिनेटली वो होगा, ठीक है। एट नंबर जो है वो कर्म का, प्रोफेशन का कारक ग्रह तो है ही, लेकिन ये अबंडेंस का भी, स्पेशली मनी अबंडेंस, वेल्थ, इसका भी कारक प्लैनेट है। शनि जब देते हैं छप्पर फाड़ के देते हैं और उनके बराबर कोई और ग्रह दे ही नहीं सकता। तो मनी अबंडेंस के लिए भी आप जो है आज मैनिफेस्ट कर सकते हैं अपने आप को फाइनेंशियली सिक्योर, जिस जो भी एक अमाउंट आपको जो है सिक्योर फील कराता है कि अगर इतना पैसा मेरे पास होता तो मैं फाइनेंशियली अपने आप को सिक्योर फील करता या करती, है ना, तो उसके लिए भी आप मैनिफेस्ट करें। देखना इसके बाद जो भी आप लिख रहे हैं, जो भी आप चाह रहे हैं, जिसके लिए भी आप अपना टेक्निक लगा रहे हैं, उसके बाद ऐसी सिचुएशंस क्रिएट होंगी, यूनिवर्स कोई ना कोई ऐसी स्थितियाँ क्रिएट करेंगे जिसमें वो आपसे मेहनत कराएंगे, कुछ चैलेंजेस रहेंगे, कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी कि जो आप चाहते हो उस तरफ आप बढ़ने लगोगे एंड डेफिनेटली अगर आप सही गए तो वो आपको मिल भी जाएगा। जो आप चाह रहे हो, जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो, वो आपको मिल भी जाएगा, ठीक है। ये मैनिफेस्टेशन टेक्निक काम करती हैं। आज का दिन बहुत ही अच्छा है मैनिफेस्ट करने के लिए। एट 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 का जो ये पोर्टल है बहुत स्पेशल है, तो इसको आप जो है गवाएं नहीं। जो भी आपके माइंड में चल रहा है, जो भी चीज़, जो भी डिज़ायर, जो भी इच्छा आपके माइंड में चल रही है, ज़रा आप उन्हें समझें क्या है, क्या चल रहा है आपके माइंड में। पैसों को लेके चल रहा है, या कोई घर आप लेना चाहते हैं, या आप हेल्थ इश्यूज से गुजर रहे हो और आपकी इच्छा है कि बस मुझे एक हेल्दी लाइफ मिल जाए, हेल्दी बॉडी मिल जाए, या किसी पर्सन को लेके आपके अंदर कोई डिज़ायर चल रही है। देखें आप क्या चल रहा है आपके माइंड के अंदर बहुत ज़्यादा। जो चीज़ें आपकी प्रायोरिटी बनी हुई हैं, जो चल रहा है आपके माइंड के अंदर, उन्हीं चीज़ों को लेके जो है आप मैनिफेस्ट करें। लेकिन मैनिफेस्ट करने से पहले आप अपने आप को पहले बैलेंस स्टेट में लेके आएँ, ठीक है। आप मैनिफेस्टेशन करने से पहले जो भी टेक्निक्स आप लगा रहे हैं उसको करने से पहले आप थोड़ा शांत हो जाएं, ठीक है। शांत होने के लिए आप जो है ब्रीथिंग एक्सरसाइज, मेडिटेशन कर सकते हो या अपनी हीलिंग करा सकते हो। और बिल्कुल शांत मन से जो है आप जो भी चाहते हो, जो लग रहा है आपको कि ये होना चाहिए, फाइनेंशियल अबंडेंस या कुछ करियर ग्रोथ, प्रोफेशनल ग्रोथ या कोई पर्सन रिलेशनशिप से रिलेटेड कोई डिज़ायर है, उसके बाद आप उन चीज़ों के लिए जो है टेक्निक्स लगाओ, ठीक है, शांति से बैलेंस स्टेट में। और आप देखना उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे वर्क करना स्टार्ट हो जाएंगी उसी दिशा में जिस दिशा में आप चाहते हो, ठीक है।
जो भी आप चाह रहे हो, जो भी आपने अपने गोल सेट करे हैं या जो भी आपने अपने डिज़ायर्स रखी हैं, बनाई हैं कि ये मुझे पाना है, उसके लिए आपको वर्क भी करना पड़ेगा। हाई वाइब्रेशन में रहना होगा, पॉजिटिविटी में रहना होगा, जो भी अंदर आपकी डार्क नेगेटिव चीज़ें हैं उनको रिलीज़ करना होगा। जैसे जैसे आपके ऑरा में से, आपके माइंड में से नेगेटिविटीज़ रिलीज़ होंगी, आप अपने गोल के, अपनी डिज़ायर के ज़्यादा करीब पहुँचने लगोगे। ठीक है, तो हाई वाइब्रेशन में भी आपको आगे रहना है। आज का दिन बहुत अच्छा है हीलिंग के लिए। ठीक है, Subconscious healing sessions या माइंड डिटॉक्स, माइंड हीलिंग्स के लिए बहुत अच्छा है। इसके अलावा आज का दिन जो है डोनेशंस के लिए बहुत अच्छा है। जो भी आपकी एस्ट्रोलॉजी चार्ट के हिसाब से जो भी गड़बड़ है प्लैनेट्स की, उसके हिसाब से जो भी दान बनता है उसके लिए आज का दिन जो है बहुत अच्छा है डोनेशंस के लिए, दान के लिए, तो वो आप कर सकते हैं। अगर आपके कुंडली के हिसाब से कोई ग्रहों की गड़बड़ है तो आज का दिन बहुत अच्छा है जप के लिए या जपास कराने के लिए। वैसे भी सावन का महीना चल रहा है, शिव जी का महीना चल रहा है, ये महीना वैसे भी पूजा पाठ, जप, इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। तो स्पेशली आज का दिन जो है डोनेशंस, हीलिंग और ग्रह शांति जप के लिए बहुत अच्छा है। दोस्तों, जो भी आपकी डिज़ायर है, जो आप चाहते हो मैनिफेस्ट करना, जो आपके माइंड में सबसे ज़्यादा चल रहा है, उस चीज़ को लेके आज आप जो है एस्ट्रोलॉजी रीडिंग्स या फिर Astrology session, टैरो रीडिंग भी करा सकते हो। और उन रीडिंग या उन सेशंस में आप ये समझने की कोशिश करो एस्ट्रोलॉजर से या टैरो रीडर से कि जो आप चाह रहे हो क्या वो चीज़ें ईजिली आपको मिल पाएंगी या फिर किसी तरीके की ब्लॉकेजेस हैं, कोई ऑब्स्टिकल्स हैं, अगर हैं तो उनको कैसे हटाया जाए, है ना, क्या काम किया जाए कि वो सारे ब्लॉक्स हटे ताकि जो भी आप चाहते हो वो ईजिली फ्लो हो पाए, आपको मिल पाए। इसके लिए आज का दिन इस तरीके की क्लैरिटी के लिए बहुत बढ़िया है। आप रीडिंग ले सकते हो, Astrology session ले सकते हो। दोस्तों, इस चैनल पर मेरा मेन विषय जो है वो है spiritual awakening and ascension journey. जिनकी भी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई है और जो इस असेंशन के प्रोसेस में है, मैंने देखा है कि फुल मून, न्यू मून बहुत इफेक्ट डालता है उनके ऊपर, बहुत इमोशंस उनके सरफेस पर आते हैं, बहुत वियर्ड भी कई लोगों को बहुत अजीब नेगेटिव भी फील हो रहा होता है, दबे हुए ट्रॉमास, दबे हुए फियर्स, बहुत कुछ सरफेस पर आता है और इनर पोटेंशियल्स भी सरफेस पर आती हैं।
पोर्टल डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने ये देखा है कि अगस्त से ही जो पोर्टल डेट्स ओपन होती हैं, चाहे वो एट एट का पोर्टल है, nine nine, ten ten, eleven eleven, twelve twelve, ये जो भी पोर्टल डेट्स अब आगे आती हैं अगस्त के बाद, यहाँ से जर्नी जो है थोड़ी और ज़्यादा सीरियस हो जाती है उन लोगों के लिए जो फोर डी में है, अवेकनिंग असेंशन की जर्नी में है। यहाँ से इस मंथ से, अगस्त से दिसंबर तक अब बहुत ज़्यादा चीज़ें सरफेस पर आएंगी निकल निकल के, और यहाँ से बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है बेसिक इनर वर्क करना, एक अच्छा ऑब्जर्वर बनना, अपनी शेडो साइड्स को देखना और जो भी अंदर गड़बड़ हैं, जो भी नेगेटिविटीज़ हैं, उनको रिलीज़ करना, अपने सबकॉन्शियस बिलीफ्स को बदलना। यहाँ से जो है अपने इनर वर्क को लेके जो है अब सीरियस हो जाना है, क्योंकि अब सच में चीज़ें सरफेस पर आएंगी। अगर आप उन सब चीज़ों को, जो गलत चीज़ें हैं, उनको रिलीज़ कर पाए और जो अपनी इनर पोटेंशियल्स हैं उनको एक्सप्रेस कर पाए, मेहनत करते रहे, नेगेटिव सिचुएशंस आएंगी लेकिन फिर भी अगर आप डटे रहे, काम करते रहे, तो फिर आपकी ज़िंदगी में जो है ना खुशियों के डोर्स ओपन होंगे। वो अपॉर्चुनिटीज़ आपको जो नहीं मिल रही थी या ऐसी कोई चीज़ें जो पहले आपने एक्सपीरियंस नहीं करी थी, वो सब आपको रिसीव होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आप अगस्त के बाद भी ऐसे नॉन सीरियस रहते हैं, इन वर्क नहीं करते हैं, तो उसके बाद mental health issues, health issues होने की जो है संभावनाएं बन जाती हैं। पाँच सालों से मैं ऑब्ज़र्व कर रही हूँ इन सारी चीज़ों को, इन पोर्टल डेट्स को, फुल मून, न्यू मून को, या जो लोग अवेकनिंग असेंशन की जर्नी में हैं उन सब लोगों को मैं ऑब्ज़र्व कर रही हूँ और ये चीज़ें मैंने देखी हैं कि अगस्त के बाद या एट एट पोर्टल के बाद जो है ये जर्नी थोड़ी और ज़्यादा सीरियस हो जाती है। जो लोग काम कर रहे हैं उनको ऐसा कुछ रिसीव होता है जो वो जैसे जो उनका सपना था, जो उनका ड्रीम था, लेकिन जो लोग काम नहीं कर पाते उनके लिए पीड़ाएं बढ़ जाती हैं। तो यहाँ से अब थोड़ा और ज़्यादा सीरियस हो जाना है अपनी अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को लेके। तो that's it दोस्तों, इस वीडियो को अब मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। Thank you so much, God bless you all, bye bye.